हेलो चिल्ड्रन, हमारे इस वीडियो का टॉपिक है रेडियो एक्टिविटी। तो रेडियो एक्टिविटी क्या होता है? आपने स्कूल लेवल में भी पढ़ा होगा कि अगर आप एक यूरेनियम का एटम लो या अगर आप एक यूरेनियम, if you take uranium, तो यूरेनियम बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि अगर आप यूरेनियम के पास ज़्यादा देर रहोगे तो आपको कैंसर हो जाता है। तो वो कैंसर क्यों होता है, यूरेनियम इतना खतरनाक क्यों है, ये रेडियो एक्टिविटी क्या है, we will study in today's video. ठीक है, तो आज के वीडियो का टॉपिक रेडियो एक्टिविटी। तो रेडियो एक्टिविटी में क्या होता है, कुछ एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जैसे यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम, ये कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनमें, जिनके न्यूक्लियस से कुछ चीजें निकलती हैं। न्यूक्लियस से, ऑर्बिट से नहीं, न्यूक्लियस से। यूरेनियम के न्यूक्लियस से कुछ चीजें निकलती हैं, थोरियम के न्यूक्लियस से कुछ चीजें बाहर आ जाती है, लिटरली एटम को छोड़ के बाहर आके, बाहर आ जाती है, और प्लूटोनियम वगैरह वगैरह वगैरह। तो जब न्यूक्लियस से अपने आप चीजें बाहर आने लगती हैं तो उस फिनोमिना को हम रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। तो रेडियो एक्टिविटी क्या है? Radioactivity is the spontaneous emission of radiation by certain elements. अब इसको समझते हैं। स्पॉन्टेनियस मतलब अपने आप। तो रेडियो एक्टिविटी में चीजें अपने आप न्यूक्लियस से बाहर आना चालू कर देती हैं। तो ये आप यूरेनियम लो, ये यूरेनियम का न्यूक्लियस है, अपने आप इसमें से कुछ बाहर आ जाता है। वो कुछ क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, तो फिलहाल आप बस धीरे धीरे समझो। तो सपोज ये एक यूरेनियम का एटम है, इसमें से अपने आप कुछ चीज बाहर आ जाती है, उसे हम रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। तो radioactivity is the spontaneous emission of radiation by certain elements like uranium, thorium, plutonium etcetera. अब चिल्ड्रन, वो जो कोई चीज जो बाहर आती है उसे हम कहते हैं रेडिएशन। तो अगर ये यूरेनियम का न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस में से जो चीज बाहर आएगी उसे हम कहेंगे रेडिएशन। अब रेडिएशन क्या होता है, किससे बनता है, वो भी हम पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए इतना समझ लो। सपोज ये यूरेनियम का एटम है, अपने आप इसमें से कोई चीज बाहर आ जाएगी, उस चीज का नाम है रेडिएशन, और वो यूरेनियम के एटम से अपने आप बाहर आ जाएगी। इस फिनोमिना को रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। तो रेडियो एक्टिविटी क्या है? It is the spontaneous emission of radiation. अब ये रेडिएशन क्या है वो भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो रेडियो एक्टिविटी क्या होती है? Radioactivity is the spontaneous emission of radiation by certain elements. अब चिल्ड्रन, अगर ये यूरेनियम का एटम है तो इसमें से ये अपने आप कुछ चीजें बाहर क्यों आ रही है?
इस यूरेनियम के न्यूक्लियस में से, यूरेनियम का न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस में से अपने आप चीजें बाहर क्यों आती है? ओके, इसका रीजन ये है कि ये जो यूरेनियम का न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस अनस्टेबल होता है, यानी कि ये न्यूक्लियस प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को पकड़ के नहीं रख पा रहा है। अगर ये न्यूक्लियस प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को पकड़ के रखेगा तो इसमें से कुछ बाहर नहीं आएगा, इसमें से रेडिएशन बाहर नहीं आएगा। अंडरस्टूड? तो रेडियो एक्टिविटी कौन से एलिमेंट्स के साथ होती है? रेडियो एक्टिविटी उन एलिमेंट्स के साथ होती है जिनका न्यूक्लियस अनस्टेबल होता है। ओके, अनस्टेबल न्यूक्लियस मतलब न्यूक्लियस प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को पकड़ के नहीं रख पाता। तो एक बार फिर से बता देता हूं, रेडियो एक्टिविटी में न्यूक्लियस में से अपने आप कुछ चीज निकलती है, उस चीज को बोलते हैं रेडिएशन। रेडियो एक्टिविटी में न्यूक्लियस में से अपने आप रेडिएशन निकलता है। रेडिएशन क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा। ओके, और कौन से एलिमेंट्स रेडियो एक्टिविटी दिखाते हैं? वो एलिमेंट्स रेडियो एक्टिविटी दिखाते हैं जिनका न्यूक्लियस अनस्टेबल होता है, जिनके न्यूक्लियस के पास इतनी एनर्जी नहीं होती कि वो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को पकड़ के रख सके। तो चलो let us consider a uranium atom. एक यूरेनियम एटम को कंसिडर करते हैं। एक यूरेनियम एटम में 92 प्रोटॉन्स होते हैं, बहुत होता है 92 प्रोटॉन्स। तो अगर ये एक यूरेनियम का न्यूक्लियस है, अगर ये यूरेनियम का न्यूक्लियस है तो इसमें ऐसे 92 प्रोटॉन्स होंगे, plus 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 plus, ऐसे 92 प्रोटॉन्स होंगे। अब चिल्ड्रन, ये जो यूरेनियम का न्यूक्लियस है इसको पकड़ के रखने की कोशिश कर रहा है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स यूरेनियम के न्यूक्लियस को पकड़ के रखने की कोशिश कर रहा है। This is strong nuclear force. तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स इन प्रोटॉन्स को चिपका के रखने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चिल्ड्रन ये प्रोटॉन्स आपस में रिपेल भी हो रहे हैं। This protons try to repel due to electrostatic force. तो चिल्ड्रन न्यूक्लियस को पकड़ के रखने की कोशिश कर रहा है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, और प्रोटॉन्स जो है, प्रोटॉन्स रिपेल करने की कोशिश कर रहे हैं बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो यहां पे इस न्यूक्लियस पे दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स जो पकड़ के रखना चाहता है और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो इन प्रोटॉन्स को दूर ले जाना चाहता है। तो चिल्ड्रन अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पावरफुल हो जाए, यूरेनियम में क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पावरफुल हो जाता है। अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पावरफुल हो जाए तो कुछ प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स न्यूक्लियस से टूट के बाहर आ जाते हैं। ओके, इसी को हम रेडिएशन कहते हैं। तो रेडिएशन में क्या होता है, रेडिएशन उन एटम्स के साथ होता है, उन एलिमेंट्स के साथ होता है जिसमें ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स सफिशिएंट नहीं रहता। तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स पकड़ के रखने की तो कोशिश कर रहा है, पर strong nuclear force is not sufficiently strong. तो ऐसे केस में प्रोटॉन्स क्या करेंगे, ऐसे बाहर आ जाएँगे। अगर ये प्रोटॉन्स बाहर आ गए यानी कि न्यूक्लियस का कुछ मटेरियल बाहर आ गया, ओके, इसे ही हम रेडिएशन कहते हैं। चलिए, रेडिएशन में और भी बहुत सारे टाइप्स हैं, मैंने बस आपको एक बेसिक आइडिया दिया है कि रेडिएशन क्यों हो रहा है, क्यों इसका न्यूक्लियस टूट रहा है, क्यों इसके न्यूक्लियस से मटेरियल निकल रहा है। मैंने आपको बस एक बेसिक आइडिया दिया है, और भी बहुत डेप्थ में इसका रीज़न है, पर फिलहाल के लिए ये बेसिक आइडिया काफ़ी है आपके लिए। तो एक बार फिर से मैं आपको एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। ये एक एटम है, अगर इसके न्यूक्लियस में से अपने आप कुछ चीज़ें बाहर निकलने लगे अपने आप, तो हम इसे रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। और वो जो चीज़ें जो निकलती हैं इसके न्यूक्लियस से, उसे हम रेडिएशन कहते हैं। तो अगर किसी एटम से अपने आप रेडिएशन आने लगे, अपने आप, आप पकड़ के इसको ठोकने की जरूरत नहीं है, अपने आप इसमें से रेडिएशन आने लगे, अपने आप इसका मटेरियल बाहर आने लगे न्यूक्लियस का, तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं रेडियो एक्टिविटी। अब चिल्ड्रन, अगर आप एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट लेंगे, रेडियो एक्टिव एलिमेंट मतलब वो एलिमेंट जो रेडियो एक्टिविटी दिखाता है, जैसे यूरेनियम। अगर आप एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट लेंगे, एग्जाम्पल यूरेनियम, तो उस यूरेनियम के न्यूक्लियस में से मेनली तीन चीजें निकलती हैं, मतलब रेडिएशन तीन टाइप का होता है। ओके, तो चिल्ड्रन मान लेते हैं ये यूरेनियम का एक, अ, सैंपल है, this is uranium sample. इस यूरेनियम के सैंपल को हम एक डब्बे में बंद कर देते हैं। ओके, ये डब्बा बनता है मोटे लेड से, थिक लेड बॉक्स। अब इसमें लेड का यूज इसीलिए किया है, अगर यूरेनियम को आप डायरेक्ट अपने हाथ में रखोगे तो आपको कैंसर हो सकता है, लेड एक ऐसा मटेरियल है, अगर लेड मोटा लेड लिया जाए तो मोटे लेड को रेडिएशन पार नहीं कर पाता, इसीलिए यूरेनियम के सैंपल को मोटे लेड के बॉक्स में रखा जाता है। अब चिल्ड्रन इस बॉक्स में एक छोटा सा होल है, आप देख सकते हो यहाँ पे ऊपर छोटा सा होल है, तो यहाँ से रेडिएशन बाहर निकलता है। ओके, रेडिएशन इस होल से बाहर निकलता है। अगर आप यहाँ पे दो प्लेट्स लगा दो, दो मेटल प्लेट्स, ये है मेटल प्लेट्स, इस मेटल प्लेट को पॉजिटिव चार्ज दे देते हैं और इस मेटल प्लेट को नेगेटिव चार्ज दे देते हैं। तो अचानक ये पता लगा हमें कि कुछ पार्टिकल्स इस तरफ बेंड हो गए, कुछ पार्टिकल्स सीधे सीधे गए और कुछ पार्टिकल्स इस तरफ बेंड हो गए। ओके, यानी इस यूरेनियम में से जो भी रेडिएशन निकल रहा है, यूरेनियम में से जो भी रेडिएशन निकल रहा है, उस रेडिएशन के तीन टुकड़े हो जाते हैं अगर चार्ज्ड मेटल प्लेट्स रख दी जाए तो। रेडिएशन का एक पार्ट पॉजिटिव प्लेट की तरफ बढ़ता है, रेडिएशन का दूसरा पार्ट नेगेटिव प्लेट की तरफ बढ़ता है और रेडिएशन का एक पार्ट सीधा-सीधा आगे चला जाता है। रेडिएशन मतलब न्यूक्लियस से निकलने वाली चीज। तो न्यूक्लियस से जो भी चीज निकल रही है, यूरेनियम के न्यूक्लियस से जो भी चीज निकल रही है, उनमें से कुछ चीजें नेगेटिव प्लेट की तरफ, कुछ चीजें पॉजिटिव प्लेट की तरफ और कुछ चीजें सीधी-सीधी चली जाती हैं। तो यूरेनियम के सैंपल में से जो चीज यूरेनियम के न्यूक्लियस में से रेडिएशन निकला, जो रेडियो, जो रेडिएशन नेगेटिव की तरफ बढ़ गया, नेगेटिव प्लेट की तरफ, उस रेडिएशन को नाम दे दिया गया अल्फा पार्टिकल। ओके, रेडिएशन का वो पार्ट, न्यूक्लियस से निकलने वाला वो पार्ट जो पॉजिटिव प्लेट की तरफ गया, उसे नाम दे दिया गया बीटा पार्टिकल। और रेडिएशन का वो पार्ट जो ना पॉजिटिव के पास गया ना नेगेटिव के पास, ये वाला, इसे नाम दे दिया गामा पार्टिकल्स। यानी कि किसी भी radio active, radio active material में से, रेडियो एक्टिव मटेरियल मतलब यूरेनियम या थोरियम या प्लूटोनियम वगैरह वगैरह, तो किसी भी रेडियो एक्टिव सैंपल में से, उसके न्यूक्लियस में से तीन चीजें निकलती हैं। तो हमें क्या सीखने को मिला? From the nucleus, from the nucleus of a radioactive sample, three types of particles can be ejected.
तो किसी भी रेडियो एक्टिव सैंपल में से तीन टाइप के पार्टिकल बाहर निकल सकते हैं और उन पार्टिकल्स का नाम है अल्फा पार्टिकल, बीटा पार्टिकल्स और तीसरा गामा पार्टिकल्स। इसीलिए हम कह सकते हैं रेडिएशन तीन टाइप का होता है। Radiation can be alpha particle, beta particle या गामा पार्टिकल। तो चिल्ड्रन, अब तक हमने ये सीख लिया है कि अगर कोई एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है तो उस रेडियो एक्टिव एलिमेंट के न्यूक्लियस में से तीन चीज़ें निकल सकती हैं, अल्फा पार्टिकल, बीटा पार्टिकल और गामा पार्टिकल। इन तीनों चीज़ों को रेडिएशन भी कह सकते हो आप। तो ये रेडिएशन के प्रकार होते हैं। तो जब अल्फा पार्टिकल्स को स्टडी किया गया तब क्या पता चला? तो पता चला कि जो अल्फा पार्टिकल है, alpha particle is the nucleus of helium, यानी कि अल्फा पार्टिकल के पास दो प्रोटॉन्स और दो न्यूट्रॉन्स होते हैं। That is, it has two protons and two neutrons. Alpha particles को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। यह है अल्फा पार्टिकल, इसके पास दो प्रोटॉन है और इसका वजन है टोटल चार। तो इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है टू और एटॉमिक मास नंबर होता है four. So alpha particle is similar to helium का न्यूक्लियस। ओके, तो alpha particle is similar to helium का न्यूक्लियस। तो ये अल्फा पार्टिकल के बारे में पहली इंफॉर्मेशन। दूसरा, क्योंकि इसके पास दो प्रोटॉन्स होते हैं, इट इज पॉजिटिवली चार्ज्ड। तो अल्फा अल्फा पार्टिकल का चार्ज पॉजिटिव होता है, इसीलिए वो नेगेटिव प्लेट की तरफ भागता है। अल्फा पॉजिटिवली चार्ज होता है, इसलिए वो नेगेटिव प्लेट की तरफ भागता है। तीसरी बात पता चली कि अल्फा पार्टिकल्स स्लो होते हैं, दे आर स्लो मूविंग। जब ये न्यूक्लियस से बाहर निकलते हैं तो स्लो होते हैं। और चिल्ड्रन, यहाँ पे अगर मैं स्लो कह रहा हूं तो स्लो का मतलब है इनकी स्पीड होती है अप्रोक्सीमेटली 0.1 से लेके 1% of the speed of light.
ओके, एक्चुअली होते बहुत फास्ट हैं, पर बीटा और गामा के कंपैरिजन में स्लो होते हैं, इसीलिए इन्हें स्लो मूविंग लिखा जाता है। होते तो ये जबरदस्त फास्ट है, 1% ऑफ स्पीड ऑफ लाइट मतलब बहुत फास्ट स्पीड होती है इनकी, लेकिन अगर मैं बीटा और गामा से कंपेयर करूं तो बीटा और गामा के कंपैरिजन में ये स्लो मूविंग होता है। अगला, अल्फा पार्टिकल्स आसानी से आपकी बॉडी के अंदर नहीं घुसते। अल्फा पार्टिकल्स को रोकने के लिए आपके क्लोथ्स यानी कि आपके, आपके कपड़े ही काफी है। अल्फा पार्टिकल्स जो पेनिट्रेशन होता है, पेनिट्रेशन मतलब अंदर घुसना, वो पेनिट्रेशन पावर कम होता है। तो their penetration power is low. ये चीजों को आसानी से, चीजों के अंदर आसानी से घुस नहीं पाता अल्फा पार्टिकल, ये सिर्फ पतले पेपर को पेनिट्रेट कर पाता है। Okay, it can penetrate, it can penetrate thin sheets of paper. ये पतले पेपर को ही पेनिट्रेट कर पाता है। तो अगर अल्फा पार्टिकल्स आपके बॉडी के ऊपर इंसिडेंट किए जाएँ तो आपके स्किन को तो पेनिट्रेट कर सकता ही है, पर स्किन से ज्यादा अंदर नहीं घुस पाएगा। तो अल्फा पार्टिकल्स जब आपके बॉडी पे पेनिट्रेट होंगे तो आपके स्किन पे बर्न्स हो जाएँगे, आपकी स्किन जल जाएगी। तो अल्फा पार्टिकल्स अगर आपके ऊपर कंटिन्यूअसली बॉम्बार्ड किए जाएँ तो आपकी स्किन जल जाएगी। ओके, पर चिल्ड्रन, अल्फा पार्टिकल्स को अगर किसी गैस में से पास किया जाए तो वो उस गैस के इलेक्ट्रॉन्स खींच लेता है। क्यों? क्योंकि अल्फा पार्टिकल्स पॉजिटिवली चार्ज है। तो अल्फा पार्टिकल जिस भी गैस से जाता है उस गैस के इलेक्ट्रॉन्स खींच लेता है, यानी इसका जो आयोनाइजेशन पावर है वो बहुत हाई है। It has high ionization power. चीजों को बड़ी आसानी से आयोनाइज कर देता है। अब चिल्ड्रन एक रिएक्शन दिखाता हूं। मान लेते हैं एक एलिमेंट है एक्स। इस, अ, एलिमेंट एक्स का जो एटॉमिक, अ, नंबर है वो जेड है। एलिमेंट एक्स, कोई भी एलिमेंट है एक्स, इसका एटॉमिक नंबर यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जेड है और इसका एटॉमिक मास नंबर है ए। अगर ये रेडियो एक्टिव है, ओके, अगर ये रेडियो एक्टिव है और अगर इसने अल्फा पार्टिकल रिलीज कर दिया तो अल्फा पार्टिकल अगर ये रिलीज करेगा तो एलिमेंट एक्स बन जाएगा एलिमेंट वाई, यानी कि एलिमेंट चेंज हो जाएगा। तो यूरेनियम से ये बन जाएगा, अ, समझो तो थोरियम या रेडियम या ऐसा कुछ बन जाएगा। तो ये अपना, अ, ये एलिमेंट ही चेंज हो जाएगा। अगर अल्फा पार्टिकल किसी एलिमेंट से निकलता है तो वो एलिमेंट चेंज हो जाता है। ओके, तो ये जो एक्स एलिमेंट है, इस एक्स एलिमेंट में से अल्फा पार्टिकल निकल गया।
तो क्या होगा देखो, अल्फा पार्टिकल के पास कितने प्रोटॉन्स होते हैं? दो, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन मिला के चार। तो ये जो नया एलिमेंट बनेगा, यहाँ पे जेड है, जेड में से दो इसके पास चले गए, तो नए एलिमेंट के पास क्या होगा? Z minus two. Similarly इसके पास कुल मिला के ए प्रोटॉन न्यूट्रॉन थे, चार प्रोटॉन न्यूट्रॉन यहाँ चले गए, तो इसके पास कितने प्रोटॉन न्यूट्रॉन आएँगे? ए माइनस फोर। तो चिल्ड्रन, अगर एक एलिमेंट, अगर कोई एटम अल्फा पार्टिकल रिलीज करता है तो क्या होगा? उस एटम का जो एटॉमिक नंबर है वो दो से कम हो जाएगा। ओके, तो after alpha decay, alpha decay मतलब अल्फा पार्टिकल निकाल देना, तो अल्फा डीके होने के बाद Z का हो जाएगा Z minus two. तो after alpha decay Z reduces by two and A का हो जाएगा A minus four, A reduces by four. तो जब भी अल्फा डीके होता है, एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट में कन्वर्ट हो जाता है। Okay, this element will get converted to a new element, plus alpha particle बाहर आ जाता है, प्लस कुछ हीट भी निकलती है। इस हीट को कई बुक में क्यू लिखा होता है। तो जब एक अल्फा पार्टिकल रिलीज होता है तब एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट में कन्वर्ट हो जाता है, प्लस अल्फा पार्टिकल बाहर आ जाता है, प्लस हीट निकलती है। कुछ बुक्स में हीट की जगह क्यू दिया हुआ है। तो this is what happens in alpha decay. तो चिल्ड्रन, ज्यादातर न्यूमेरिकल इस पॉइंट पे आते हैं, तो ये फैक्ट आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। अल्फा डीके होगा तो Z दो से कम हो जाएगा और A चार से कम हो जाएगा, इसे आपको याद रखना है। चिल्ड्रन, अगले टाइप का रेडिएशन है बीटा डीके, और बीटा डीके दो टाइप का होता है, बीटा माइनस और बीटा प्लस। दोनों हमारे सिलेबस में हैं, हमें बीटा माइनस डीके भी पढ़ना है और बीटा प्लस डीके भी पढ़ना है। चिल्ड्रन, अगर सिर्फ बीटा डीके लिख दिया हो तो आप अज्यूम करोगे कि बीटा माइनस डीके लिखा है। Okay, if nothing is given, if nothing is given about beta decay, we will assume it to be beta minus.
We will assume it beta minus. तो अगर बीटा डीके के बारे में कुछ नहीं दिया है तो हम बीटा माइनस समझ लेंगे। अगर बीटा प्लस बताना होगा क्वेश्चन में तो वो बीटा प्लस लिखना पड़ेगा उन्हें। अगर सिर्फ बीटा लिखा है तो आप मान लोगे बीटा माइनस डीके हो रहा है। तो चलो देखते हैं ये बीटा पार्टिकल है क्या, व्हाट इज बीटा डीके। ये जो बीटा पार्टिकल होता है, बीटा पार्टिकल, बीटा पार्टिकल मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूं, बीटा माइनस की। ओके, ये जो बीटा माइनस होता है it is electron. This beta minus is actually electron. Yes, आप सही सुन रहे हो, बीटा माइनस इलेक्ट्रॉन है और ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर से बाहर आता है। बड़ी अजीब बात है, न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं होता, पर कुछ कुछ एलिमेंट्स में जब रेडिएशन होता है तो उनके न्यूक्लियस के अंदर से इलेक्ट्रॉन बाहर आता है। वो आपको पता चलेगा कैसे। तो फिलहाल तो आप ये समझ लो कि जो बीटा पार्टिकल है ये इलेक्ट्रॉन होता है। ओके, यस, इलेक्ट्रॉन ही होता है ये, और ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बाहर निकलता है, ऑर्बिट वाला इलेक्ट्रॉन नहीं है ये, ये न्यूक्लियस के अंदर से बाहर निकलता है। ऑफकोर्स ये इलेक्ट्रॉन है तो इट इज नेगेटिवली चार्ज्ड, ये नेगेटिवली चार्ज होगा। इसका मास तो आप बता ही सकते हो, it is mass of electron nine point one into ten to the power minus thirty one K G. इसका चार्ज भी बता सकते हो, minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो ये सब तो कॉमन फैक्ट्स हैं बीटा पार्टिकल के बारे में। अगली बात, ये बीटा पार्टिकल की स्पीड मीडियम होती है। Okay, they have medium speed. जब मैं मीडियम स्पीड बोलता हूं तो इनकी स्पीड होती है one percent to ninety nine percent of speed of light. तो ये अल्फा से फास्ट होते हैं, पर बीटा पार्टिकल गामा पार्टिकल से स्लो होता है। ओके, तो इनकी स्पीड मीडियम होती है, मीडियम स्पीड के होते हैं ये। नेक्स्ट पॉइंट, ये जब किसी चीज के अंदर घुसते हैं तो ज्यादा अंदर तक घुस जाते हैं। They have medium penetration power. Medium penetration power होती है इनकी। थिन आयरन शीट्स में से भी ये पास हो जाते हैं। पतला लोहे का पतरा लोगे ना, पतरे में से पास हो जाएँगे। तो they have medium penetration power.
अल्फा की पेनिट्रेशन पावर कम थी, बीटा की पेनिट्रेशन पावर थोड़ी ज़्यादा होती है, मतलब ये आराम से आपके बॉडी के अंदर घुस सकते हैं। अब अगर ये आपके बॉडी के अंदर घुसेंगे तो आपके डीएनए को चेंज कर सकते हैं या आपके डीएनए को करप्ट कर सकते हैं, डीएनए को तोड़ सकते हैं। तो अगर डीएनए, डीएनए में चेंज हो जाएगा तो आपका वो सेल कैंसरस हो जाएगा, तो आपको कैंसर हो सकता है। तो बीटा पार्टिकल से कैंसर होना एक आम बात है। Beta particles can lead to cancer. तो इनकी पेनिट्रेशन पावर मीडियम होती है, ह्यूमन बॉडी में अंदर तक ये घुस पाते हैं। इनकी जो आयोनाइजेशन पावर होती है वो भी मीडियम होती है। They have moderate ionization power. Okay, तो बीटा माइनस पार्टिकल में मॉडरेट आयोनाइजेशन पावर होती है। तो चिल्ड्रन, बीटा माइनस डीके की हमने कुछ प्रॉपर्टीज देखी। अब देखते हैं कि बीटा माइनस डीके होता क्यों है। तो चिल्ड्रन, बीटा माइनस डीके उन एलिमेंट्स के साथ होता है, it happens in those atoms, it happens in those atoms in which, it happens in those atoms in which neutron upon proton का जो रेशो है, न्यूट्रॉन अपॉन प्रोटॉन का रेशो हाई हो, यानी कि बीटा माइनस डीके उन एटम्स के साथ होता है जिनके पास न्यूट्रॉन्स ज्यादा होते हैं और प्रोटॉन्स कम, यानी कि more neutrons and less protons. Actually क्या है, अ, अगर आप कुछ, कोई भी एक, अ, नॉर्मल सा एक एलिमेंट ले लीजिए, एग्जाम्पल सोडियम, तो सोडियम के पास 11 प्रोटॉन्स होने चाहिए और 12 न्यूट्रॉन्स होने चाहिए। ओके, तो ये सोडियम का एक नॉर्मल सा एटम होगा। अगर सोडियम के एटम के पास 11 प्रोटॉन और 12 न्यूट्रॉन है तो वो सोडियम का स्टेबल एटम होगा। लेकिन आप ये एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल कार्बन 14, तो चिल्ड्रन कार्बन के पास 6 प्रोटॉन्स तो होते हैं, लेकिन कुछ कार्बन के एटम्स के पास उनका जो एटॉमिक मास नंबर होता है वो 14 है। This is radioactive carbon, radioactive carbon, तो ये रेडियो एक्टिव कार्बन है। ओके, now ये वाला कार्बन नॉर्मल कार्बन है, this is your normal carbon atom. तो इस कार्बन एटम में प्रॉब्लम क्या है? नॉर्मल कार्बन एटम के पास छह न्यूट्रॉन होते हैं, इसके पास आठ न्यूट्रॉन्स हैं, तो इसके पास जरूरत से ज्यादा न्यूट्रॉन्स हैं। तो चिल्ड्रन, अगर किसी एटम के न्यूक्लियस के पास जरूरत से ज्यादा न्यूट्रॉन्स हो जाएं तो वो न्यूक्लियस अनस्टेबल हो जाता है। तो this is an unstable nucleus, this is stable, this is unstable. तो इसके साथ रेडियो एक्टिविटी होगी और ये बीटा माइनस डीके करेगा। तो बीटा माइनस डीके कब होता है? जब जरूरत से ज्यादा न्यूट्रॉन्स हो जाए। ओके, तो बीटा माइनस डीके में होता क्या है? क्योंकि न्यूट्रॉन्स ज्यादा हैं, since neutrons are more, therefore neutrons are not required, neutrons की जरूरत नहीं होती। तो बीटा माइनस डीके में एक न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन जिसे हम एन से डिनोट करते हैं, न्यूट्रॉन के पास चार्ज नहीं होता, तो न्यूट्रॉन का चार्ज जीरो, लेकिन न्यूट्रॉन के पास मास होता है, मास वन एम यू। तो बीटा माइनस डीके में न्यूट्रॉन के दो टुकड़े हो जाते हैं। यस, न्यूट्रॉन के दो टुकड़े हो जाते हैं। Neutron gets converted to proton, यहां पे पी मतलब प्रोटॉन। तो न्यूट्रॉन का टुकड़ा होता है और न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन टुकड़े टुकड़े होके प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जाता है। तो न्यूट्रॉन के टुकड़े होके प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बनते हैं। ओके, यहाँ पे ई इलेक्ट्रॉन है। तो चिल्ड्रन, प्रोटॉन के पास चार्ज होता है प्लस वन और इसका मास होता है प्लस वन। इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज होता है माइनस वन और इसका मास होता है जीरो। आप ऐड करके देखो, one minus one zero, one plus zero one. तो चिल्ड्रन, बीटा डीके में न्यूट्रॉन के टुकड़े होते हैं, क्योंकि न्यूट्रॉन ज्यादा है तो न्यूट्रॉन के टुकड़े हो जाते हैं और न्यूट्रॉन बनता है प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन। और ये सब न्यूक्लियस के अंदर हो रहा है चिल्ड्रन ना, ये पूरी प्रोसेस न्यूक्लियस के अंदर हो रही है। प्लस एक और चीज निकलती है जिसे हम कहते हैं anti neutrino. Children, anti neutrino के बारे में डेप्थ में आपको ट्वेल्थ में नहीं पढ़ाया जाएगा, आपको सिर्फ नाम याद रखना है एंटी न्यूट्रिनो। एंटी न्यूट्रिनो के बारे में अगर आपको ज्यादा जानना है तो आपको बीएससी और एमएससी करनी पड़ेगी फिजिक्स में। तो वहां पे अगर आप सब एटॉमिक पार्टिकल्स पढ़ोगे तो वहां पे एंटी न्यूट्रिनो, डार्क मैटर और एंटी मैटर वगैरह वगैरह के बारे में पढ़ाया जाएगा। फिलहाल के लिए आपको बस नाम याद रखना है कि एंटी न्यूट्रिनो नाम की चीज भी बनती है। तो न्यूट्रॉन टूट के तीन चीज बनती है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो। इसमें से जो इलेक्ट्रॉन है इसे न्यूक्लियस से बाहर फेंका जाता है।
Electron is thrown out of nucleus, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की जगह न्यूक्लियस नहीं है, इलेक्ट्रॉन की जगह न्यूक्लियस बिल्कुल नहीं होती, तो न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन नहीं रहना चाहिए। तो इस, तो जो न्यूक्लियस होता है वो इस इलेक्ट्रॉन को बाहर फेंक देता है, और यही इलेक्ट्रॉन बाहर आके बनता है बीटा पार्टिकल। यानी कि न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन बन जाता है और इस इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस बाहर फेंक देता है। इस रेडिएशन को हम बोलते हैं बीटा पार्टिकल। ये जो प्रोटॉन है, it is kept by the nucleus. तो प्रोटॉन को न्यूक्लियस अपने पास रख लेता है, तो प्रोटॉन न्यूक्लियस के पास रह जाता है, इलेक्ट्रॉन को बाहर फेंक दिया जाता है, एंटी न्यूट्रिनो को भी बाहर फेंक दिया जाता है। It is thrown out of nucleus. तो ये होता है बीटा डीके में। बीटा डीके सबसे पहले किन एटम्स के साथ होता है? जिनका, जिनके पास जरूरत से ज्यादा न्यूट्रॉन्स हो। ओके, अगर जरूरत से ज्यादा न्यूट्रॉन्स होते हैं तो न्यूट्रॉन के टुकड़े हो जाते हैं। न्यूट्रॉन बनता है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो। प्रोटॉन तो न्यूक्लियस में ही रख लेते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन और एंटी न्यूट्रिनो को बाहर फेंका जाता है। तो चिल्ड्रन एक बार फिर से हम देखते हैं, ये है कार्बन 14 का एक एटम। अब इसके पास जरूरत से ज्यादा न्यूट्रॉन्स हैं, होने चाहिए थे 6 पर है 8। तो क्या होगा, ये this will undergo beta minus decay, ये बीटा डीके इसमें होने लगेगा। तो बीटा डीके होने की वजह से क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है माइनस वन और वजन होता है जीरो। तो बीटा डीके होने की वजह से इलेक्ट्रॉन बाहर आ गया। अब चिल्ड्रन क्योंकि इलेक्ट्रॉन बाहर आ गया है तो यहां पे जो एलिमेंट बनेगा उसके पास होंगे 7 प्रोटॉन। क्यों? क्योंकि बीटा डीके में, बीटा डीके में आप देख सकते हो कि एक प्रोटॉन बना था जो अपने पास रख लिया था न्यूक्लियस ने। प्रोटॉन बना था ना, देखो ये प्रोटॉन बना है, न्यूक्लियस ने अपने पास रख लिया। तो प्रो-, तो टोटल 6 प्रोटॉन थे, एक एक्स्ट्रा प्रोटॉन बन गया, उस प्रोटॉन को न्यूक्लियस ने अपने पास रख दिया, तो इसका जो एटॉमिक नंबर है 6 से बढ़ के हो जाएगा 7, और 7 होता है एटॉमिक नंबर नाइट्रोजन का, तो ये कार्बन बन जाएगा नाइट्रोजन। अब इसका है एटॉमिक मास नंबर 0 और इसका एटॉमिक मास नंबर है 14, तो इसका भी एटॉमिक मास नंबर होना चाहिए 14।
plus anti neutrino. तो ये जो सी फोर्टीन कार्बन एटम है, इसके टुकड़े होके ये नाइट्रोजन बन जाएगा, नया एलिमेंट बन जाएगा। अब देखो इस नए एलिमेंट की खासियत, ये नॉर्मल एलिमेंट है, नाइट्रोजन के पास चौदह ही एटॉमिक मास नंबर होता है। तो, तो ये जो अनस्टेबल न्यूक्लियस था, बीटा डीके होने के बाद ही स्टेबल हो गया। चिल्ड्रन एक चीज और निकलती है इस प्रोसेस में और वो है हीट। तो चिल्ड्रन यहाँ से सीखने को क्या मिला? और हाँ, ये जो नई चीज बनती है इसे कहते हैं डॉटर न्यूक्लियाई। ओके, ये मदर है और ये डॉटर है। तो चिल्ड्रन क्या सीखने को मिला? जब बीटा डीके होता है, in beta decay, beta minus decay, जो जेड होता है वो एक बढ़ जाता है, छह का हो गया सात, जेड इंक्रीजेस बाय वन। और जो एटॉमिक मास नंबर होता है ए, वो एज इट इज रहता है, ए रिमेन्स द सेम। अब चिल्ड्रन इन दोनों के ए को देखो, मदर का एटॉमिक मास नंबर और डॉटर का एटॉमिक मास नंबर दोनों सेम है, यानी कि मदर एंड डॉटर आर, जब एटॉमिक मास नंबर सेम होता है तब क्या होता है, mother and daughter are isobars, correct, mother और डॉटर आइसोबार होता है। तो ये चीज आपको याद रखनी है, जब बीटा डीके होता है तो जेड को एक बढ़ाना है और ए को सेम रखना है, तो ए सेम रहेगा, जेड एक से बढ़ जाएगा, एंटी न्यूट्रिनो और हीट भी निकलेगी इस प्रोसेस में। So this is the entire thing about beta decay. In general मैं अगर लिख दूं, अगर कोई एलिमेंट है एक्स जेड ए, अगर बीटा डीके हो गया तो नया एलिमेंट बन जाएगा, ए को एज इट इज रखना है, जेड को एक बढ़ा देना है, plus beta particle, beta particle मतलब electron, plus anti neutrino plus heat. ये जनरल इक्वेशन हो गया बीटा माइनस डीके का। चलिए हमारा अगला कंसेप्ट है बीटा प्लस डीके। तो बीटा प्लस डीके बहुत कॉमन नहीं है, इट इज स्लाइटली रेयर। तो बीटा प्लस डीके आपको बार-बार देखने को नहीं मिलेगा। ओके, तो देखते हैं बीटा प्लस डीके क्या है। ये उन एलिमेंट्स के साथ होता है, उन एटम्स के साथ होता है, it happens with those atoms whose neutron upon proton ratio is less, यानी कि बीटा प्लस डीके में neutron upon proton ratio less है, यानी ज़रूरत से कम न्यूट्रॉन्स है और ज़रूरत से ज़्यादा प्रोटॉन्स है, यानी प्रोटॉन्स का ज़रूरत से ज़्यादा होना या न्यूट्रॉन्स का ज़रूरत से कम होना। तो ऐसे एलिमेंट्स में बीटा प्लस डीके होता है। तो बीटा प्लस डीके में क्या होता है, क्योंकि प्रोटॉन ज़रूरत से ज़्यादा है तो प्रोटॉन के टुकड़े होते हैं, प्रोटॉन का charge one, mass one. Proton gets converted to neutron, neutron का चार्ज जीरो, मास वन, प्लस एक पार्टिकल निकलता है, उस पार्टिकल का चार्ज, अ, होता है प्लस वन। जी हाँ, पार्टिकल का चार्ज होता है प्लस वन और मास होता है जीरो। और एक और पार्टिकल निकलता है जिसे हम इस सिंबल से लिखते हैं, इस सिंबल को कहा जाता है न्यूट्रिनो। तो एक न्यूट्रिनो निकलता है, न्यूट्रिनो के बारे में डेप्थ में आपको नहीं पढ़ना है। तो बीटा डीके में क्या होता है, प्रोटॉन के टुकड़े होते हैं, न्यूट्रॉन बनता है और एक पॉजिटिव सा पार्टिकल निकलता है और एक न्यूट्रिनो निकलता है। तो यह है न्यूट्रॉन। ये जो पॉजिटिव पार्टिकल है, इस पार्टिकल के पास आप देख सकते हो चार्ज वन है, वो भी पॉजिटिव वन और मास है जीरो। इस पार्टिकल को कहा जाता है पॉजिट्रॉन। ओके, पॉजिट्रॉन के बारे में भी डेप्थ में आपको नहीं पढ़ना, आपको बस इतना याद रखना है पॉजिट्रॉन एक पार्टिकल है जिसका मास जीरो है और जिसका चार्ज है वन। और फिर ये जो पॉजिट्रॉन और न्यूट्रिनो है, इन दोनों को न्यूक्लियस से बाहर फेंक दिया जाता है, थ्रोन आउट ऑफ न्यूक्लियस, और न्यूट्रॉन को न्यूक्लियस में रख लिया जाता है, केप्ट इन न्यूक्लियस। तो बीटा प्लस डीके में इलेक्ट्रॉन नहीं, पॉजिट्रॉन बाहर निकल जाता है। ओके, तो बीटा प्लस डीके में पॉजिट्रॉन बाहर निकल जाता है। इसका एग्जाम, इसका अगर मैं जनरल फॉर्मूला लिखूं तो मान लेते हैं एक एक्स है, एटॉमिक नंबर है जेड, एटॉमिक मास नंबर है ए। अगर इसने बीटा प्लस डीके किया तो देखो एक्स बन जाएगा एक नया एलिमेंट वाई। अब जेड में से एक यहाँ चला गया है तो यहाँ बचेगा जेड माइनस वन। ए में से जीरो यहाँ चला गया तो यहाँ बचेगा A plus neutrino plus heat. ये हो गया जनरल इक्वेशन। तो जनरल इक्वेशन के साथ क्या देखने को मिला? जनरल इक्वेशन में हमें क्या देखने को मिला कि जो z होता है वो एक से कम हो जाता है, z reduces by one, a remains same. Okay, तो ये बीटा प्लस डीके की खासियत है कि z को एक कम करना है और a को सेम रखना है। इसका एग्जाम्पल है चिल्ड्रन, Magnesium M G twenty three twelve. आप देख सकते हो यहाँ पे जो न्यूट्रॉन्स है वो ज़रूरत से कम है। एक्चुअली मैग्नीशियम में 24 होते हैं, इसका एटॉमिक मास नंबर 24 है, पर यहाँ पे 23 है एटॉमिक मास नंबर, इसका मतलब न्यूट्रॉन ज़रूरत से कम है। तो this will undergo beta decay. Beta decay होने के बाद इसका जेड एक कम हो जाएगा, ओके, तो ये 12 का हो जाएगा 11, और 11 होता है सोडियम के पास। अगर जेड 12 से 11 बन जाए तो मैग्नीशियम बन जाएगा सोडियम, और ए एज इट इज रखना है हमें, तो ये 23 बन जाएगा, प्लस एक, अ, पॉजिट्रॉन बाहर निकलेगा, प्लस न्यूट्रिनो बाहर निकलेगा, प्लस हीट। ओके, तो आप देख सकते हो जो मैग्नीशियम था ये स्टेबल सोडियम बन जाएगा। तो magnesium will get converted to stable sodium after beta plus decay. Children अगला कंसेप्ट है गामा डीके। अगला जो टाइप ऑफ रेडिएशन है वो है गामा डीके। तो चिल्ड्रन गामा डीके के बारे में पता चला इट इज अनचार्ज्ड, इसमें कोई चार्ज नहीं होता, इसीलिए ना ये पॉजिटिव प्लेट की तरफ मुड़ता है ना नेगेटिव प्लेट की तरफ। दूसरा, it is an electromagnetic wave, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है, ओके, यानी कि इसकी जो स्पीड है वो हाई स्पीड है, इसकी स्पीड हाईएस्ट होती है और इसकी स्पीड होती है स्पीड ऑफ लाइट। इसकी पेनिट्रेशन पावर बहुत ज्यादा है, ये आसानी से किसी को भी पार कर सकता है, आपके बोन्स को भी पार कर सकता है। इसको रोकने के लिए मोटे-मोटे लेड के ब्लॉक्स रखने पड़ते हैं। Okay, it has high penetration power, it has high penetration power, बहुत आसानी से चीजों को ये पेनिट्रेट कर जाता है। इसका आयोनाइजेशन पावर लेकिन काफी कम होता है, it has lowest ionization power. अब चिल्ड्रन देखते हैं गामा डीके होता क्यों है। गामा डीके हमेशा अल्फा डीके और बीटा डीके के बाद होता है। ओके, तो एक्चुअली होता क्या है, आफ्टर अल्फा और बीटा डीके, अल्फा या बीटा डीके होने के बाद जो न्यूक्लियस होता है वो ज्यादा स्टेबल हो जाता है। आफ्टर अल्फा और beta decay nucleus tend to be more stable.
अब चिल्ड्रन, कोई भी चीज ऑटोमेटिक स्टेबल तो होती नहीं है। न्यूक्लियस स्टेबल हो गया मतलब न्यूक्लियस की एनर्जी कम हो गई। चिल्ड्रन, जितनी कम एनर्जी होती है चीजें उतनी ज्यादा स्टेबल होती है। दिस मीन्स न्यूक्लियस की जो एनर्जी है, nucleus is energy got reduced. जो न्यूक्लियस था उसके पास हाई एनर्जी थी, अल्फा या बीटा डीके होने के बाद उसकी एनर्जी कम हो गई है। तो ये जो एनर्जी का डिफरेंस है ये बीटा पार्टिकल के फॉर्म में बाहर आता है। This energy difference comes out in the form of beta decay. क्योंकि बीटा पार्टिकल एक लाइट का पार्टिकल, एक फोटॉन है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इसीलिए Z और A में कोई फर्क नहीं आता। यानी बीटा डीके होना, sorry I am really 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 sorry, gamma decay क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, गामा डीके क्योंकि एक फोटॉन है, लाइट जैसा ही है, तो ये एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास नंबर को चेंज नहीं कर सकता। स्टूडेंट, कुछ बुक्स में है ना, मैंने देखो इस तरह से एक्सप्लेन किया है, कुछ बुक्स में थोड़ा सा अलग एक्सप्लेनेशन है बीटा डीके का। देखो मैंने बीटा लिख दिया फिर से, गामा डीके का। कुछ बुक्स में गामा डीके का एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा अलग है, और वो एक्सप्लेनेशन ऐसा है कि अल्फा डीके होने के बाद, आफ्टर अल्फा डीके, जो न्यूक्लियस है वो एक्साइट हो जाता है, न्यूक्लियस एक्साइट होता है, फिर वो न्यूक्लियस डी एक्साइट होता है। जब वो डी एक्साइट होता है तब वो गामा डीके करता है, तब वो गामा पार्टिकल छोड़ता है। ओके, तो कुछ बुक्स में इस तरह से भी एक्सप्लेन किया गया है। तो चिल्ड्रन, अब अल्फा, बीटा और गामा पार्टिकल्स के ऊपर कुछ न्यूमेरिकल देखते हैं। न्यूमेरिकल बहुत आसान होते हैं इसमें। मान लो एक एलिमेंट है एक्स, एटॉमिक नंबर है 92, एटॉमिक मास नंबर है 238, and it undergoes the following decay. तो इसके साथ अल्फा डीके होता है, फिर अल्फा डीके होता है, फिर अल्फा डीके होता है, फिर बीटा, फिर बीटा, फिर अल्फा। तो आपको इसका नया एटॉमिक नंबर और नया एटॉमिक मास नंबर ढूंढना है। Find A and Z of the daughter. तो चलिए, क्वेश्चन बहुत आसान है, इसको करने का तरीका कुछ ऐसा होता है। मान लो आ, कितने अल्फा निकले, 1 2 3 4, तो 4 अल्फा पार्टिकल हो गए, और बीटा पार्टिकल है 1 2। अब बीटा प्लस या माइनस नहीं लिखा है तो आप इन्हें बीटा माइनस कंसिडर करोगे, 2 बीटा माइनस।
तो अगर अल्फा पार्टिकल निकलता, एक अल्फा पार्टिकल निकलता है तो याद करो Z में कितने का फर्क आता है। एक अल्फा पार्टिकल अगर निकलेगा तो Z दो से कम हो जाता है, करेक्ट? एक अल्फा पार्टिकल निकलता है तो Z reduces by two, तो चार अल्फा पार्टिकल निकलेंगे तो Z will reduce by four into two which is eight. एक निकलता तो दो से कम होते, चार निकले तो Z का वैल्यू आठ कम होगा। ओके, अब चिल्ड्रन याद करो, एक अल्फा पार्टिकल निकलता तो एटॉमिक मास नंबर चार कम हो जाता है, तो एक अल्फा पार्टिकल निकलता तो ए चार कम होता, तो चार अल्फा पार्टिकल निकले हैं तो ए विल रिड्यूस बाय, तो ए की वैल्यू सोलह कम हो जाएगी और जेड की वैल्यू आठ कम हो जाएगी। अब सेम चीज बीटा के लिए करते हैं, एक बीटा माइनस निकलता है तो जेड एक से बढ़ जाता है, ओके, तो दो बीटा माइनस निकले हैं तो Z increases by two into one which is two. एक बीटा पार्टिकल निकलता तो जेड एक से बढ़ता, दो दो बीटा पार्टिकल निकले तो जेड दो से बढ़ेगा। और जब बीटा पार्टिकल निकलता है तो वजन में यानी कि ए में, एटॉमिक मास नंबर में कोई फर्क नहीं पड़ता। सो ए का चेंज कितना होगा, ए विल नॉट चेंज. अब नेट चेंज निकाल लेते हैं, जेड आठ से कम होगा और एक से बढ़ेगा, ओके, जेड अगर आठ से कम होगा और दो, सॉरी दो से बढ़ेगा, जेड आठ से कम और दो से बढ़ेगा तो ओवरऑल क्या होगा, जेड रिड्यूसेस बाय सिक्स। आठ से कम होना और दो से बढ़ना मतलब ओवरऑल छह से रिड्यूस होना। ए सोलह से रिड्यूस होगा और बीटा की वजह से कोई चेंज नहीं आएगा, so overall A will reduce by sixteen. तो फाइनल आंसर क्या है, जेड पुराना था 92, तो जेड की नई वैल्यू हो जाएगी छह कम, 92 में से सिक्स गया 86, और ए कम होगा 16 से, ए था 238, तो ए विल बिकम 222। तो फाइनली हम कह सकते हैं ये जो एक्स 92 238 है ये बन जाएगा कुछ नया element Y 86 2 2 2। This is the answer. Z की नई वैल्यू, ए की नई वैल्यू ये रही।
अगला क्वेश्चन चिल्ड्रन, एक रेडियो एक्टिव पार्टिकल है और उसके साथ ये होता है, वो एक्स से बन जाता है वाई, इसका जेड 92 से बन जाता है 88 और इसका ए 238 से बन जाता है 206। क्वेश्चन है कितने अल्फा और बा-, बीटा पार्टिकल्स निकले? ओके, कितने अल्फा और बीटा पार्टिकल्स निकले? तो चिल्ड्रन इस क्वेश्चन में सबसे बड़ा दोस्त है आपका ए, ये ए। क्यों ए पे ध्यान क्यों देना है? चिल्ड्रन ए को कौन चेंज कर सकता है? एटॉमिक मास नंबर को कौन चेंज कर सकता है? सिर्फ alpha particle. Beta particle can not change atomic mass number, gamma particle can not change atomic mass number. Who can change atomic mass number? Alpha particle. अब देखो इसका एटॉमिक मास नंबर कितने से कम हुआ। ए की पुरानी वैल्यू थी 238, ए की नई वैल्यू हो गई 206। तो फर्क कितना आया? माइनस करो, 8 में से 6 गया 2, 3 में से 0 गया 3। तो ए में चेंज कितना आया? 32। और ए को चेंज कौन कर सकता है? सिर्फ अल्फा पार्टिकल। तो यहां से हमें पता चल गया ए रिड्यूस्ड बाय 32, और इसको रिड्यूस किसने किया होगा? सिर्फ अल्फा ने। तो हमें पता, हमें पता है A reduces by 1, A reduces by 4, sorry A reduces by 4 अगर एक अल्फा पार्टिकल निकले तो ए रिड्यूसेस बाय 32 अगर एक्स अल्फा पार्टिकल निकले तो एक्स का वैल्यू मिल जाएगा four x is equals to thirty two, X का वैल्यू है 8, यानी कि 8 अल्फा पार्टिकल्स निकले। तो 8 अल्फा पार्टिकल्स वर रिलीज्ड। अब कैसे पता लगाया जाए बीटा कितने निकले? अब चिल्ड्रन अगर 8 अल्फा पार्टिकल रिलीज हुए हैं तो जो जेड है उसमें चेंज आना चाहिए। एक अल्फा पार्टिकल रिलीज होता है तो Z reduces by 2, Z 2 से कम होता है। टोटल 8 अल्फा पार्टिकल निकले, तो अगर 8 अल्फा पार्टिकल निकलेंगे, एक अल्फा पार्टिकल निकलता है तो जेड 2 से कम होता है, तो 8 अल्फा पार्टिकल निकलेंगे तो जेड रिड्यूसेस बाय 16। एक अल्फा पार्टिकल तो जेड 2 से कम होगा, 8 अल्फा पार्टिकल निकलेंगे तो जेड 16 से कम हो जाएगा। ओके, देखते हैं जेड में कितने का फर्क आया। जेड ओल्ड है 92 और जेड न्यू है 88, Z में तो सिर्फ चार का फर्क आया। Z में कितने का फर्क आना चाहिए था? सोलह। Z में फर्क कितने का आया? चार। तो इसका मतलब है Z sixteen तो रिड्यूस हुआ, लेकिन सिक्सटीन रिड्यूस होने के बाद ट्वेल्व बढ़ भी गया, इसीलिए नेट लॉस फोर का हुआ ना। Okay, this means that because of alpha particle Z should reduce by sixteen, but Z reduced only by four. Therefore, because of beta particle, Z increased by twelve. Alpha particle की वजह से सोलह कम हुआ, लेकिन बीटा पार्टिकल की वजह से बारह बढ़ भी गया, इसीलिए ओवरऑल Z में सिर्फ चार का नुकसान हुआ है। तो what you can say now, एक बीटा पार्टिकल Z को एक से बढ़ाता है, Z बारह बढ़ गए, therefore twelve beta particle got released. एक बीटा पार्टिकल Z को एक से बढ़ाता है, पर Z बारह, बारह बढ़ गए, इसका मतलब बारह बीटा पार्टिकल रिलीज हुए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है और उसके साथ ये होता है alpha particle, alpha particle, beta plus, alpha और बीटा प्लस। आपको Y का Z और A बताना है। तो चलिए अल्फा पार्टिकल कितने हैं? एक, दो, तीन, तीन अल्फा पार्टिकल है। एक अल्फा पार्टिकल होता तो Z दो से कम होता, तो तीन अल्फा पार्टिकल है मतलब Z will reduce by six. एक अल्फा पार्टिकल की वजह से Z दो रिड्यूस होता है, तो तीन अल्फा पार्टिकल की वजह से Z six reduce होगा। एक अल्फा पार्टिकल की वजह से A चार रिड्यूस होता है, तो तीन अल्फा पार्टिकल की वजह से A will reduce by twelve. एक की वजह से चार, तो तीन की वजह से बारह। अब बीटा प्लस दो है, एक बीटा प्लस Z को एक कम करता है, तो दो बीटा प्लस Z को दो से कम करेगा, और बीटा प्लस A में कोई चेंज नहीं लाता, A में चेंज लाने वाला सिर्फ अल्फा है। तो ओवरऑल क्या होगा, Z will reduce by eight और A will reduce by six twelve. यह है आंसर। तो जो Z है उसे आठ कम करना है, तो जो नया Z है वो हो जाएगा ninety minus eight, eighty two, और जो नया A है वो हो जाएगा two thirty two minus twelve, यानी कि 220 तो this is the this is the answer children अब मैं आपको एक लास्ट क्वेश्चन दे रहा हूँ। ये है क्वेश्चन तो this is the question इस डायग्राम को देखना है और आपको बताना है इन चार ऑप्शंस में से। वन टू थ्री फोर इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो अपना जो भी आंसर है वो कमेंट बॉक्स में लिख देना ओके बाय चिल्ड्रन।